हेलो एंड बेलकम दोस्तों दोस्तों आज किस वीडियो में बताएंगे कि यूनियन मैंक ओफ इंडिया का SMS बैंकिंग फॉर्म एप्लिकेशन कैसे फिलब करना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू करते हैं आपको कहा हैं यूनियन मैंक ओफ इंडिया से के SIMS Banking एक अफ्लिकेशन फरम ले लेना है तो यहां पर आपको दिख रहा है यह name of customer जो आपके account पे नाम है वो आपको अपना नाम डाल देना है इसके बाद यहां पर address यहां की जो आपका address है यहां पर address डाल देना है इसके बाद तीसरे नमर पे आना हैं यहां पर branch यानि कि क पडांच बांच को दाल किसी पर आपे सब्सक्राइगानी कोड सेंब लाइल कि अन्टन डाल देना है। उसके बाद यहां पे country code आपको फ्ल डेकर नहीं करता है क्योंक्ते से बाता देलेगा आपको यहाँ पे SMS alert यानि कि alert desired है यहाँ पे balance प्यलओ यहाँ पे 1000 है यहाँ पे आपको 1000 फिलब करदेना है और यहाँ पे yes करदेना है यहाँ भी credit अब 5,000 है यहाँ पे yes करदेना है उसके बाद यहाँ पे भी debit पहांच जारा थे यहां पे आपको deposit maturity alert, yarni कि यहां पे पर देख देना है, यहां परwalण करने के बाद, यहां पे आपको signature कर देना है, जो आप, जैसे आप signature करते हैं, यहां पर लेश लिख देना है, और यहां पे आपको, जिस date को जमा कर रेगा, hä hipo date लेचे देना है, तो friends यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बहुत ही आसान तरीके से Union Bank of India का SMS Banking Application Foreign Fill Up हो चुका है तो friends इसी तरह से आप अप्लाइ कर सकते हैं Union Bank of India में तो friends अगर वीडियो चल गए तो वीडियो के लाइक जरूर करिएगा चलिए मिलते हैं next वीडियो में